तो बहुत लोग ना क्वेश्चन कर रहे थे कि आप यार इतनी बढ़िया बढ़िया जगह जाते हो और अपनी हैचबैक गाड़ी को ले जाते हो टाटा अल्ट्रोज़ को, जिसका ग्राउंड क्लियरेंस भी कम है, तो इसकी मेंटेनेंस कैसे करते हो आप? कि सर्विस पहले करा के जाते हो या आके कराते हो, या अभी नई गाड़ी है तो इसका आप कैसे मैनेज कर रहे हो? तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि लास्ट डेस्टिनेशन जो हमने विज़िट करी थी वो हम Tungnath mahadev पे गए थे उत्तराखंड, और जो कि चोपटा के पास है। तो यहाँ का एक्सपीरियंस भी बहुत प्यारा रहा, इसकी वीडियो डाल दी है। तो अगर आपने Tungnath mahadev की वीडियो नहीं देखी है तो वो जाके देख सकते हो, मैं लिंक वैसे डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूँगा। और अब हम आगे बात करते हैं गाड़ी की मेंटेनेंस की। तो गाड़ी मेरी वारंटी में है तो मैं ऑलरेडी सेकंड सर्विस फ्री वाली करा के गया था, जिसके चार्जेस ज़ीरो थे। लेकिन वापस आने के बाद मैंने उसका जनरल चेकअप कराया। थोड़े से गाड़ी में वेयर एंड टेयर भी हो गया था, कुछ उसका नुकसान हो गया था, वो भी मैं आपको आगे बताता हूँ कि क्या नुकसान हुआ था। सबसे पहले बात कर लेते हैं जनरल चेकअप की। वो कॉस्ट करता है हमें साढ़े नौ सौ रुपये, जो चाहे आपकी गाड़ी वारंटी में हो चाहे आउट ऑफ वारंटी हो, वो आपको पे करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो मेरा गाड़ी का ये वाला पार्ट था जो टूट गया था, ये रबड़ पार्ट था जो कि पानी के उससे नीचे कोई पत्थर आने की वजह से टूट गया था, और एक अंदर जो चादर है हमारे नीचे की उसमें भी थोड़ा सा छेद हो गया था, तो वो भी मैंने रिपेयर कराई और उसके चार्जेस भी मैं बताता हूँ इसी वीडियो के अंदर। जनरल चेकअप के अंदर ये लोग air filter, AC filter, engine oil की क्वालिटी और कूलेंट, ब्रेक्स, क्लच और आपकी लाइट्स वगैरह ये सारी चीज़ें चेक करते हैं, प्लस आपको गाड़ी वॉश करके दे देते हैं। तो ये कुछ कॉस्ट चीज़ें होते हैं, मेजर पॉइंट्स होते हैं कुछ इनके, वो सारे चेक कर लेते हैं, वायरिंग्स वगैरह या कहीं से नट बोल्ट्स को कुछ ढीला है तो वो सब ये करके देते हैं हमें। फ्रंट बम्पर के नीचे का ये कि रबड़ पार्ट था, ये लटक गया था, इसके नट्स वगैरह से ही बाहर आ गया था, तो इन्होंने स्क्रू से कसा, वैसे ये सही नहीं हो सकता था और इसके चार्जेस कुछ नहीं लिए। एक यहाँ पे ये छेद हो गया था, थोड़ा सा बड़ा पत्थर लग गया था ग्राउंड क्लियरेंस कम होने की वजह से, तो यहाँ पर इन्होंने सीलेंट का यूज़ करके इसे बंद करा। और कोई ऑप्शन था नहीं। अगर गाड़ी की अंदर नीचे का पार्ट कुछ भी डैमेज होता है और वो चादर से रिलेटेड है तो उसमें सीलेंट भरना ही एक सॉल्यूशन है, अदरवाइज़ उसमें कोई डेंट तो था नहीं, प्रॉपर एक छेद हो गया था, तो उस छेद को उससे भरा और वो अच्छा खासा सॉलिड हो जाता है सीलेंट भरने के बाद, तो आगे कोई दिक्कत इन फ्यूचर आती नहीं है। सीलेंट लगाने का एक और बेनिफिट ये है कि इससे आपकी बॉडी में रस्ट भी नहीं आएगा, तो जंग वगैरह से भी बची रहेगी गाड़ी, और दोबारा वहाँ पे वो जो होल है वो भी फिल हो गया, तो कोई ऐसी दिक्कत आएगी नहीं। तो दोनों चीज़ें गाड़ी की हमारी फिक्स हो गई थी फ्री में। तो बाकी गाइस कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं यार, थोड़ी सी बस मेंटेनेंस का ध्यान रखना पड़ता है गाड़ी का, और ट्रैवल आपके लिए गुड टू गो है, आप कहीं भी जा सकते हो, बस थोड़ा सा केयरफुली ड्राइव करना होता है और बाकी कोई ऐसी दिक्कत आती नहीं है। लेकिन जिस दिन हम आ रहे थे तो उस दिन लैंडस्लाइड्स हो गए थे, तो पत्थर सडन नीचे आया और ये एक नीचे बॉडी में होल हो गया, तो करवाना पड़ा वो सही, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट हो गया।
तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट ट्रैवल व्लॉग में, कुछ डिफरेंट होगा, कुछ डिफरेंट वीडियो ही आएगी, तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है। बाकी मिलते हैं जल्दी।